हेलो बच्चों, गुड इवनिंग। आज हम पढ़ेंगे molecular biology के बारे में। देखिए, molecular biology हमारे क्लास ट्वेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। क्लास ट्वेल्थ जो हमारा सीबीएसई बोर्ड है, सीबीएसई, सीबीएसई बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है molecular biology, क्योंकि बहुत ज़्यादा वेटेज का है ये, हमको बहुत ज़्यादा वेटेज देता है ये। और एक आपका क्या है इनहेरिटेंस वाला जो चैप्टर है, वो दोनों चैप्टर मिलाकर आता है, ज़्यादा वेटेज ये देते हैं। तो आइए आज हम पढ़ते हैं क्या molecular biology का एक क्या है हमारा चैप्टर है जिसको हम बोलते हैं, सॉरी टॉपिक है जिसको हम बोलेंगे क्या, Nucleic acid. Nucleic acid क्या होता है? Nucleic acid की जो डिस्कवरी थी वो डिस्कवरी के थे कौन, आपके अल्टमान ने किया था, ठीक है ना। अल्टमान ने इसकी डिस्कवरी किया था। तो जो फर्स्ट टाइम इसको आइसोलेट करने वाले साइंटिस्ट थे वो थे फ्रेडरिक मिसर ने, ठीक है। और इन्होंने कहाँ से देखा था, पस सेल से देखा था। कहाँ से, पस सेल से। तो और इन्होंने उसको नाम दिया था क्या, न्यूक्लिन, ठीक है। आइसोलेट किया था और क्या नाम दिया था, न्यूक्लिन नाम दिया था। कहाँ से, पस सेल, हम उसको डब्ल्यूबीसी भी कहते हैं, ठीक है ना। इसके बाद अगर हम कहते हैं इसका नाम Nucleic acid ही क्यों है, ठीक है ना, इसको और कुछ नाम क्यों नहीं दे दिया गया, तो इसको हम Nucleic acid इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये न्यूक्लियस में पाया जाता है और इसका जो प्रॉपर्टीज होती है, इसका जो क्या है नेचर होता है वो कैसा होता है, एसिडिक इन नेचर का होता है, इसलिए इसको हम Nucleic acid नाम दिए। और इसी को मैंने अभी आपको बताया कि जो क्या थे आइसोलेट करने वाले साइंटिस्ट थे फ्रेडरिक मिसर, माइसर ने इसको नाम दिया न्यूक्लिन, ठीक है। It is two type, first DNA and second RNA. DNA present inside the DNA mostly present inside the nucleus and RNA present inside the cytoplasm. Okay, now the first DNA. DNA, DNA is a nucleotide. DNA is a nucleotide क्योंकि इसमें क्या होते हैं, बहुत सारे क्या होते हैं, मोनोमर्स होते हैं, ठीक है ना। किसके मोनोमर्स होते हैं, न्यूक्लियोटाइड्स के मोनोमर्स होते हैं, वो मिल जाते हैं तो पॉलीमर्स बन जाता है। तो हम डी न्यूक्लियोटाइड को बोल देते हैं पॉलीन्यूक्लियोटाइड, ठीक है ना। तो आप इसको याद रखेंगे। कहेंगे सर DNA न्यूक्लियोटाइड है, इसका मतलब क्या है, क्योंकि न्यूक्लियोटाइड है तो इसमें क्या होते हैं, बहुत सारी चीजें से मिलकर ये बना होता है। तो जिसका अगर हम DNA को फर्दर क्या करें, अगेन हाइड्रोलाइज करें, पार्शियल हाइड्रोलिसिस हम इसका करें, ब्रेक करवाएं इसको हम, तो क्या होगा, हमको न्यूक्लियोसाइड मिलेगा और phosphoric acid मिलेंगे, ठीक है। दो चीजें हमको मिलेंगी। अब इसके बाद जब हम फिर से अगेन क्या करेंगे, इसको हाइड्रोलाइज करेंगे, ब्रेक करेंगे, तो हमको और चीजें मिलेंगी। मतलब इसको हम सिंपल फॉर्म में ब्रेक करते हुए चले जाएं तो अगर हम न्यूक्लियोसाइड को फिर से ब्रेक करेंगे तो हमको मिलेगा क्या, nitrogenous base and deoxyribose sugar, ठीक है ना। अभी डीऑक्सीराइबोज शुगर को हम डीऑक्स, जो इसमें डीऑक्सीराइबोज इसका नाम क्यों है अभी हम आपको बताते हैं। तो देखिए जो हमारा नाइट्रोजनस बेस है, again again divided into two parts. First are two types, first purine and second pyrimidine. Purine is again divided into two, first adenine, short form में हम इसको ए से लिखते हैं, और ग्वाइनिन शॉर्ट फॉर्म में हम इसको किससे लिखते हैं, आपका जो है कि वो जी से लिखते हैं, ठीक है। इसके बाद हमारा जो आता है दूसरा, उसको हम बोलते हैं क्या, पिरामिडिन। पिरामिडिन में साइटोसिन, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में सी से लिखते हैं, और हमारा जो थाइमिन है इसको हम शॉर्ट फॉर्म में किससे लिखते हैं, टी से लिखते हैं। इतनी बातें क्लियर हो गई। इसका स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है। देखिए प्यूरिन में हमेशा क्या होता है, डबल रिंग कंपाउंड्स पाए जाते हैं, ठीक है। और इनमें जो क्या होते हैं, नाइट्रोजन की पोजीशन होता है वो क्या होता है, वन वन थ्री, वन के बाद थ्री, थ्री के बाद थ्री के बाद फिर आपका आएगा सेवन, और सेवन के बाद फिर नाइन। तो आप कह सकते हैं the position of double ring is compound of the purine is one three seven and nine. इतनी बात क्लियर। इसके बाद जब हम आएंगे किसमें, आ, क्या होता है, हम पिरामिडिन में आएंगे तो हम एक आपको कॉमन सा बता रहे हैं, ये चारों के अलग अलग होते हैं, ठीक है ना। आप देख लीजिएगा, बहुत सिंपल है, मैं आपको यहाँ पर एक क्लियर बहुत अच्छे से बता दे रहा हूँ, फिर आप इसको स्ट्रक्चर आप आसानी से क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो ये देखिए जो हमारा क्या है, पिरामिडिन है, सिंगल रिंग है, ठीक है ना। इसमें साइटोसिन और थाइमिन दोनों सिंगल रिंग होते हैं, इसमें ग्वानिन और इसमें एडिनिन और ग्वानिन क्या होते हैं, डबल रिंग में होते हैं, ठीक है ना। तो इनमें क्या होगा, आप देखिएगा सिंगल रिंग होते हैं, इसमें जो कार्बन नंबर जो सॉरी जिसमें नाइट्रोजन की पोजीशन होती है वो नंबर वन और नंबर थ्री पर होती है। इस बात को आप याद रखेंगे। ये आपका क्लियर हुआ। अभी हमने आपको बताया कि जो हमारा क्या है, DNA है, वो क्या है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड का मोनोमर है, ठीक है ना। अब ये जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स बने हैं, अब मान लीजिए अगर हम आपसे कोई पूछे कि what is chemical components of the DNA, तो कहेंगे कि DNA क्या है, DNA is a nucleotide, it is made up of nitrogenous base, deoxyribose sugar and phosphoric acid. क्या बोलेंगे आप उनसे, आप बोलेंगे कि DNA is a nucleotides, ठीक है, it is made up of nitrogenous base, deoxyribose sugar and phosphoric acid, ठीक है। All these three components are joints to each other with the help of different types of uh, different types of bonding and it form the nucleotides. अब ये जो डिफरेंट टाइप्स के बॉन्डिंग होंगी, हम इस बॉन्डिंग को पढ़ेंगे अभी, ठीक है ना। तो इसके बाद हमने पहला पढ़ा नाइट्रोजनस बेस, और हमारा दूसरा अब आएगा क्या, deoxyribose sugar. Deoxyribose sugar is a five carbon compound. Why it is five carbon compound? ये पांच कार्बन कंपाउंड होते हैं, लेकिन यहाँ पर इसका जो स्ट्रक्चर है इसमें देखोगे तो क्या होता है, जैसे ये कार्बोहाइड्रेट्स को हम इसको बोल सकते हैं, क्या क्या है ये पेंटोज शुगर है, तो ये कार्बोहाइड्रेट्स है, पॉली मोनोसैकेराइड, ओलिगोसैकेराइड, ये क्या है, ओलिगोसैकेराइड, पेंटोज शुगर, ठीक है ना। इसमें पांच कार्बन कंपाउंड है, तो ये क्या है, पेंटोज शुगर हुआ। और इसके बाद इसको हम बोलते हैं पेंटोज शुगर, और यहाँ पर इसको डीऑक्सीराइबोज क्यों बोलते हैं, because In the pentose sugar at carbon number two, at carbon number two in the pentose sugar the deficiency of one oxygen, ठीक है, एक ऑक्सीजन की कार्बन नंबर दो पे एक ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, इसीलिए इसका नाम हो जाता है डी। डी का मतलब होता है डिफिशियंसी, ऑक्सी का मतलब होता है ऑक्सीजन, राइबोज का मतलब होता है जो राइबोज शुगर होता है उसके कार्बन नंबर दो पे एक हाइड्रो, उसके कार्बन नंबर दो पर एक ऑक्सीजन की क्या होती है, डिफिशियंसी या कमी हो जाती है, जिसकी वजह से हम इसको क्या बोलते हैं, डीऑक्सीराइबोज शुगर कहते हैं। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए आपको। इसके बाद अगला है आपका क्या, phosphoric acid, ठीक है, क्या है, phosphoric acid. Phosphoric acid जिसको हम बोलते हैं एच थ्री पी ओ फोर, इसका आपको हमने स्ट्रक्चर बनाकर बता दिया, इतनी बातें आपको क्लियर हो गई होंगी, ठीक है ना। अब हम चलते हैं फॉर्मेशन ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स। ये जो न्यूक्लियोटाइड्स आप देख रहे हैं, इन न्यूक्लियोटाइड्स का फॉर्मेशन होता कैसे है, यही हम आपको बताएंगे। तो देखिएगा न्यूक्लियोटाइड का फॉर्मेशन कैसे होता है। पहली बात, आपने एक बेसिक सा स्ट्रक्चर देखा होगा इस तरह से DNA का, ठीक है ना। ये स्ट्रक्चर आप आराम से कहीं ना कहीं आपको हमेशा दिखेगा। तो इनमें आपने देखा होगा कहीं पर लिखा है फाइव डैश और कहीं पर लिखा है थ्री डैश। अब यहाँ पर फाइव थ्री डैश, ये प्राइम बोलते हैं इसको, ठीक है ना, फाइव प्राइम और थ्री प्राइम, और फिर यहाँ पर थ्री प्राइम और फिर ये ये क्या है फाइव प्राइम, वहां पर कहीं कहीं आपको डैश भी बोल देते हैं, ठीक है ना, तो ये प्राइम है, ठीक है। अब कहेंगे सर हमको ये समझाइए कि ये जो इसका स्ट्रक्चर है इसको क्या बोलते हैं, और इसके बीच में जो आपको इस तरह से डबल और ट्रिपल बॉन्ड दिखता है इसको क्या बोलते हैं, और ये जो फाइव प्राइम है और ये जो थ्री प्राइम है इसको क्या बोलते हैं। आइए हम इसी को अच्छे से क्लियर करते हैं, ठीक है। तो देखिए जो इसमें हम आपको बताए ना, ये क्या है, ये दोनों जो आपको ऐसे लैडर लाइक स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, ठीक है ना, ये जो आपको हेलिक्स स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, this is the backbone, this is the backbone. क्या है ये, बैकबोन है। किसका बैकबोन है, DNA का बैकबोन है। और ये किसका किसका मिलकर बना होते हैं, बैकबोन। आपको मैं यहां लिख रहा हूं, ध्यान दीजिएगा, बैकबोन मैंने आपको बताया ना। अब देखिए मैं बता रहा हूं बैकबोन, क्या बता रहा हूं, backbone of DNA. Backbone of DNA किससे मिलकर बने होते हैं, हमेशा याद रखेंगे, phosphoric acid plus sugar, phosphoric acid plus sugar. ये वाला स्ट्रक्चर देख लो बच्चा, कोई कंफ्यूजन इसमें नहीं करेंगे। ये दोनों मैं आपको बता रहा हूं, ये दोनों क्या है आपके, ये दोनों बैकबोन है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब इसके बीच में आप ये वाला, ये डैश और ये फाइव डैश हो गया, तो ये क्या हो जाएगा हमारा थ्री डैश। अब ये थ्री डैश हो गया तो ये क्या हो जाएगा फाइव डैश। अब ये क्या है सर, इसमें यहां पर देखो, हमेशा याद रखिएगा, एक जो एक कार्बन क्या है हमारा शुगर मॉलिक्यूल है, ये शुगर मॉलिक्यूल कार्बन नंबर तीन से, ये देखो ये कार्बन नंबर तीन से, और दूसरे जो हमारा क्या है phosphoric acid है, ये एक कार्बन नंबर तीन से जुड़ता है एक शुगर से, और दूसरे शुगर से कार्बन नंबर पांच से जुड़ता है।
क्या मैंने बताया? ये जो फाइव प्राइम और थ्री प्राइम इंड है, ये है क्या? तो देखो पहला हमारा शुगर मॉलिक्यूल्स, आप क्या बोल रहे हो, जो हमारा क्या है बैकबोन है, वो किससे मिलकर बना है? ये जो हमारा बैकबोन है ये मिलकर बना है phosphoric acid और शुगर मॉलिक्यूल, ठीक है। तो अब ये किसी न किसी से तो जुड़ेंगे, तो इनको जो जोड़ने वाला बॉन्ड होता है उसको हम बोलते हैं phosphodiester bond, phosphodiester bond, phosphodiester bond याद रखिएगा। अब ये फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड कहाँ बनते हैं? तो हमेशा याद रखेंगे एक फॉस्फेट होगा और दो शुगर मॉलिक्यूल होंगे, फिर से एक फॉस्फेट दो शुगर मॉलिक्यूल, और ये फॉस्फेट का मतलब phosphoric acid, और जो ये एक फॉस्फेट है ये एक शुगर से, एक शुगर से डीऑक्सीराइबोस के शुगर से कार्बन नंबर तीन से जुड़ा होगा। किससे जुड़ा होगा? कार्बन नंबर तीन से जुड़ा होगा, और दूसरे वाले कार्बन से, सॉरी दूसरे वाले ऑक्सीजन जो हमारा क्या है, जो दूसरा वाला शुगर है उसके कार्बन नंबर पांच से जुड़े होंगे, ठीक है। तो इसको हम क्या बोल देंगे, इसीलिए इसको हम फाइव डैश और थ्री डैश बोलते हैं। क्लियर हो गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और आगे फिर कहते हैं सर कि ये ये जो क्या है फास्फोडाइस्टर बॉन्ड, यहाँ पर भी देख लो, आपको आसानी से समझ में आ जाएंगे। ये देखो ये किससे, ये एक बता दिया, यहाँ पर देखो एक शुगर कार्ब फॉस्फेट से किससे जुड़े हैं, फास्फोरस से किससे जुड़े हैं, एक कार्बन नंबर तीन यहाँ देख लो और एक कार्बन नंबर पांच यहाँ देख लो। तो इसीलिए इसको हम क्या बोल रहे हैं, थ्री प्राइम एंड और फाइव प्राइम एंड, ठीक है ना, इसलिए इसको हम थ्री प्राइम और फाइव प्राइम एंड कहते हैं। इतनी बातें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब आइए जरा हम देखते हैं कि जो हमारा ये क्या है बैकबोन है, इस बैकबोन से जो हमारा phosphoric acid होते हैं, अब कहेंगे सर phosphoric acid बैकबोन में कहाँ होता है, तो ये वाली चीजें देखो बच्चा, ये ये हो गया। तो यहाँ पर देखो ए होता है डबल बॉन्ड टी होता है, सी होता है डबल ट्रिपल बॉन्ड जी होता है, ठीक है। ये क्या है हमारे नाइट्रोजनस बेस है। तो कहेंगे सर ये किससे जुड़े होते हैं, तो हमेशा याद रखिएगा जो नाइट्रोजनस बेस शुगर मॉलिक्यूल से, हमेशा याद रखेंगे नाइट्रोजनस बेस शुगर मॉलिक्यूल से जब जुड़ता है, जब शुगर मॉलिक्यूल से नाइट्रोजनस बेस जुड़ता है तो उसको हम बोलते हैं एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। वो किससे जुड़ेगा, एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड यहां पर बना है। ये देखो ये वाले स्ट्रक्चर देखो, ये पूरा यही स्ट्रक्चर है, हम इसको ट्विस्ट कर देंगे तो ये ऐसा दिखेगा। क्लियर। अब यहां पर देखो, यहां पर क्या है, कार्बन नंबर पांच हो गया, यहां पर कार्बन नंबर तीन हो गया, ठीक है। तो ये क्या हुआ, ये हमारा फाइव डैश, ये फाइव प्राइम और ये थ्री प्राइम, और यहाँ पर देखो कार्बन नंबर पांच ये है और यहाँ पर कार्बन नंबर तीन है, ये देखो कार्बन नंबर तीन। तो यहाँ पर भी क्या हो जाएंगे, सेम कंडीशन वही, क्लियर ना, क्लियर। ये देखो आगे यहाँ पर भी फास्फोरस आप जोड़ दो, ये देखो कार्बन नंबर तीन से, क्लियर हो गया। तो इसको हम फाइव और फाइव प्राइम और थ्री प्राइम डैश क्यों कहते हैं, समझ में आ गया। अब कह रहे हैं सर आपको एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड और फास्फोडाइस्टर बॉन्ड में समझाता हूं, ध्यान दीजिएगा। हमने अभी बताया आपको ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड जो होता है ये किसके किसके बीच होते हैं, शुगर और नाइट्रोजनस बेस के बीच। ये शुगर है और ये क्या है, नाइट्रोजनस बेस है, ये दोनों।
तो इसमें ये वाला देखो, ये वाला और ये वाला, ये दोनों क्या हैं, एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड है, एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड है। कहेंगे सर इसमें फास्फोडाइस्टर बॉन्ड कहाँ है, तो देख लो ये और ये, ये दोनों क्या है, फास्फोडाइस्टर बॉन्ड है। अब अगर सर इसको अच्छे से दिखाइए तो यहां पर देख लो एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, हमने कहा आपको क्या, शुगर और नाइट्रोजनस बेस, तो देख लो ये हमारा शुगर डीऑक्सीराइबो शुगर और ये नाइट्रोजनस बेस, हमने साइटोसिन को ले लिया, कार्बन नंबर एक और कार्बन नंबर एक से जुड़ गए हैं। यहाँ पर देख लो फास्फोडाइस्टर बॉन्ड को समझना है तो ये देख लो फास्फोडाइस्टर बॉन्ड, ये देखो यहाँ पर और यहाँ पर, ये क्या है, फास्फोडाइस्टर बॉन्ड है। क्लियर हो गया। और यहाँ पर देखो ये नाइट्रो क्या है, नाइट्रोजनस बेस जुड़े हुए हैं। अब इन्हीं को हम ऐसे घुमा दे पूरा, ठीक है ना, क्लॉकवाइज घुमा दे या एंटी क्लॉकवाइज घुमा दे। जब क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घूमेंगे तो इनका स्ट्रक्चर ऐसा बन जाएगा, ठीक है। अब यही क्या होते हैं, अब दूसरी चीज, दो बॉन्ड क्लियर हुआ, एक एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड और एक फास्फोडाइस्टर बॉन्ड, एक, एक बॉन्ड और होता है उसको हम हाइड्रोजन बॉन्ड कहते हैं। क्या बोलते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड। ये हाइड्रोजन बॉन्ड कहीं कहीं क्या होता है, डबल होता है, और कहीं कहीं क्या होंगे आपके, जैसे जी और सी के बीच ट्रिपल होता है। कहेंगे सर ऐसा क्यों होता है, तो हम आपको ये नेक्स्ट वाले वीडियो में बताएंगे कि थाइमिन और एडिनिन के बीच हमेशा क्या होता है, डबल बॉन्ड, ग्वानिन और साइटोसिन के बीच हमेशा ट्रिपल बॉन्ड क्यों होता है। इतनी बातें आपको मैं समझता हूँ अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। अब यहाँ पर भी आप सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, आपको अच्छे से ये क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। Okay, wish you all the best, thank you.